नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष आप लोगों का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। इस वीडियो में मैं आप लोगों को आज के Current Affairs पढ़ाऊंगा जो कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह के वीडियो लाता रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे, क्योंकि ये वीडियो जो है वो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए पहले नंबर क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन जो है हमारा आज का दोस्तों वो है, पहला नंबर क्वेश्चन हमारा आज का दोस्तों, आठ दिनों के भीतर कुल संपत्ति में दो दशमलव छः अरब डॉलर की बढ़ोतरी होने के साथ मुकेश अंबानी दुनिया के कौन से सबसे अमीर शख्स बन गए? तो दुनिया के, एशिया के तो सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अंबानी पहले से ही थे, लेकिन दो आठ दिनों के भीतर उनकी संपत्ति में 2.6 अरब डॉलर की बढ़ोतरी हुई है, जिसके कारण वह पूरे एशिया महादेश में तो पहले से ही थे, लेकिन वह दुनिया के सबसे पाँचवें सबसे अमीर व्यक्ति वो अभी बन गए हैं वर्तमान में। मुख्य आठ दिनों के भीतर कुल संपत्ति में दो दशमलव छः अरब डॉलर की बढ़ोतरी होने के साथ मुकेश अंबानी दुनिया के पाँचवें सबसे अमीर शख्स बन गए हैं, जबकि कुछ दिन पहले वे दुनिया के छठे सबसे अमीर शख्स थे। कुछ दिन पहले वे दुनिया के छठे सबसे अमीर शख्स बने थे, लेकिन एक सौ पचासी पॉइंट एट अरब डॉलर की संपत्ति के साथ जेफ बेजोस जो है वो पहले स्थान पर काबिज है दोस्तों। तो मुकेश अंबानी जी जो है उनका रिलायंस का कारोबार है और साथ ही जियो फ़ोन्स के जो जियो सिम्स आते हैं और जियो के जितने भी जियो के जितने भी सभी मार्केट में जितने भी जियो के ब्रांड चलते सभी मुकेश अंबानी की कंपनी के अंदर चलते हैं दोस्तों। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको, जेफ बेजोस जो है वो दुनिया के अभी भी दुनिया के नंबर एक अमीर व्यक्ति की सूची में नंबर एक पर बने हुए। नेटवर्थ उनका देख सकते हैं एक सौ सोलह पॉइंट नौ बिलियन है और नंबर वन पे वे काबिज हैं। और फाउंडर जो हुए अमेजॉन के जो फाउंडर है Mukesh sorry Jeff Bezos Amazon के फाउंडर है। ठीक है दोस्तों, दो नंबर पे मैं दिखाता हूँ, ये है ये है जेफ बेजोस, यही है जेफ बेजोस। और दो नंबर पे मैं आपको दिखाता हूँ, दो नंबर पे है बिल गेट्स, दो नंबर पे है बिल गेट्स। नेटवर्थ उनका है निन्यानवे दशमलव नौ बिलियन डॉलर और को फाउंडर है माइक्रोसॉफ्ट के। ठीक है दोस्तों, को फाउंडर माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के। The only hardware drop out into top five Bill Gates now for increasing wealth is stressing ever even for an already wealthy guy. The Microsoft co-founder net worth has more than double since दो हज़ार नौ। तो दो हज़ार नौ से इनकी जो है जो है नेटवर्थ वो डबल हो चुका है, तो उनका अभी नेटवर्थ जो है निन्यानवे दशमलव नौ बिलियन डॉलर है। तीन नंबर पे दोस्तों है बटरन बर्नार्ड आर्नल्ड फैमिली, उनका नेटवर्थ आप देख सकते हैं दोस्तों, नेटवर्थ इक्यानवे दशमलव छः इक्यानवे दशमलव छः बिलियन डॉलर और ऑनर हो वो है L V M M H, L V M H के ऑनर है, ठीक है दोस्तों। और चार नंबर पे है वारेन बफेट, नेटवर्थ सत्तर दशमलव पाँच billion dollar, best investor of twelve twenty century, वो इस सेंचुरी के बीसवीं शताब्दी के बेस्ट इन्वेस्टर भी रह चुके हैं। दो नंबर क्वेश्चन हमारा N I R F ranking में Chandigarh engineering college C G C Landran ने पंजाब में कौन सा स्थान हासिल किया? तो दोस्तों सी जी सी लंडारा ने पहला स्थान जो है कि हासिल किया एन I R F ranking में। Chandigarh engineering college C G C Landran ने इस सूची में पहला स्थान हासिल किया। मानव संसाधन विकास मंत्रालय के राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क एन I R F का जो फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क 2020 में इंजीनियरिंग कैटेगरी में Chandigarh engineering college C G C Landran ने पंजाब में पहला स्थान हासिल किया। पूरे उत्तर भारत में चंडीगढ़ इंजीनियरिंग कॉलेज ने निजी संस्थानों के बीच दूसरा स्थान जो है वह हासिल किया है, ठीक है दोस्तों। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीन नंबर हमारा फिल्म के लिए 20 करोड़ की रकम लेने के साथ कौन सी एक्ट्रेस इतनी रकम लेने वाली भारतीय सिनेमा की इतिहास की इकलौती एक्ट्रेस बन गई? तो दीपिका पादुकोण दोस्तों। दीपिका पादुकोण प्रभास के साथ आने वाली फिल्मों के लिए 20 करोड़ की रकम लेने के साथ दीपिका पादुकोण इतनी रकम लेने वाली भारतीय सिनेमा के इतिहास की इकलौती एक्ट्रेस बन गई है। यह फिल्म तीन भाषा हिंदी, तमिल, तेलुगु और, और हिंदी, तमिल और तेलुगु में भी रिलीज की जाएगी। तो दीपिका पादुकोण जो है दोस्तों उनकी नेक्स्ट जो फिल्म है वो प्रभास के साथ आने वाली है। इसको लेकर के उन्होंने अपनी जो फिल्म की फीस है उसे बढ़ा करके 20 करोड़ रुपए कर दिया गया, ठीक है। और इसी के साथ ही वह बॉलीवुड और भारतीय सिनेमा के इतिहास में सबसे ज़्यादा जो है फीस लेने वाली महिला एक्ट्रेस बन गई, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये ये दीपिका पादुकोण को आप पहचानते ही होंगे, यही है दीपिका पादुकोण, ठीक है दोस्तों। चार नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चार नंबर क्वेश्चन है हमारा, ब्रिटिश एयरवेज ने अपने कौन से हवाई जहाज़ को ऑपरेशन में होने वाले खर्च की वजह से रिटायर करने की घोषणा करते तो बोइंग सात सौ सैंतालीस को जो है रिटायर करने की घोषणा कर दिया दोस्तों। ब्रिटिश एयरवेज ने कोविड नाइन्टीन महामारी में आई मंदी और पैसेंजर्स की संख्या में कमी के साथ साथ ऑपरेशन में होने वाले खर्च की वजह से बोइंग सात सौ सैंतालीस हवाई जहाज़ को रिटायर करने की घोषणा की है। एक रिपोर्ट के मुताबिक कार्गो विमान के भी सात सौ सैंतालीस की मांग अभी भी सबसे ज़्यादा है। तो चलिए मैं इसका आपको पूरा डिटेल में समझाता हूँ। तो जो ये इसका रोल था वाइड बॉडी जेट एयरलाइनर का था और नेशनल जो इसका और जो जो ये बना था यूनाइटेड स्टेट में मैन्युफैक्चर जो इसकी Boeing commercial airplane first flight जो थी इसकी वह थी फरवरी नौ उन्नीस सौ उनहत्तर में। इंट्रोडक्शन जनवरी बाईस उन्नीस सौ सत्तर with Pan American World Airways. Status इस सर्विस में था अभी। प्राइमरी यूजर जो इनके यूजर है ये आप देख सकते हैं, कार्गो लक्स है, लफ्थांसा है, कोरियन एयर है, एटलस एयर है। प्रोड्यूस उन्नीस सौ अड़सठ से अभी तक प्रेजेंट था, ठीक है दोस्तों। अभी इसे वर्तमान में हटा दिया गया है। और भी इसके स्पेसिफिकेशन दिखाता हूँ मैं। बोइंग सात सौ सैंतालीस का जो इसका लेंथ है वह दो, बोइंग दो तरह के है, एक सात सौ सैंतालीस हंड्रेड है और एक सात फोर हंड्रेड है। तो इसका लेंथ जो हंड्रेड का दो सौ इकतीस फीट और, और इसका भी दो सौ इकतीस फीट है। विंग स्पैन है एक सौ पंचानवे फीट, दो सौ ग्यारह फीट है। टेल लेंथ है तिरसठ फीट, इसका भी तिरसठ फीट एटीन और ये उन्नीस दशमलव तीन मीटर है, उन्नीस दशमलव चार मीटर है। कैबिन विद है बीस फीट और इसका जो है वह बीस फीट सिक्स पॉइंट वन मीटर। अब देख सकते हो यही है बोइंग दोस्तों, यही है बोइंग फोर, यही है बोइंग फोर, बोइंग क्या था, Boeing seven four seven, seven four seven, ठीक है दोस्तों, यही है Boeing four seven, seven four seven, ठीक है। और इसका ये तो मैंने आपको बताया ही था। तो पाँच नंबर क्वेश्चन हमारा, स्कूल समय में कितने मीटर रेस को रिकॉर्ड चार मिनट में पूरा करने वाले अमेरिका के जिम रोन को मेडल ऑफ फ्रीडम से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो सोलह सौ मीटर की रेस में स्कूल समय में सोलह सौ मीटर को मात्र चार मिनट में रिकॉर्ड चार मिनट में पूरा करने के कारण अमेरिका के जिम रयून को मेडल ऑफ फ्रीडम से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। सोलह सौ मीटर लगभग छप्पन वर्ष पहले की ये बात है। उन्नीस सौ चौंसठ में अपने स्कूल समय में सोलह सौ मीटर रेस को रिकॉर्ड चार मिनट में पूरा करने वाले अमेरिका के पूर्व धावक जिम रयून तिहत्तर साल के हो चुके हैं। वो उनको राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने मेडल ऑफ फ्रीडम से सम्मानित करने की घोषणा की है। तीन बार के ओलंपिक रयून कांग्रेस की कांग्रेस की सांसद भी रह चुके हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने भारत के किस शहर में पहला ई चार्जिंग प्लाजा शुरू किया है? तो दिल्ली में है, दिल्ली में इसका पहला ई चार्जिंग प्लाजा जो है वह शुरू किया गया है। भारत की राजधानी दिल्ली में केंद्रीय मंत्री आर के सिंह ने ऊर्जा दक्षता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इलेक्ट्रिक मोबिलिटी पहला ई चार्जिंग प्लाजा शुरू किया है। एन डी एम सी के साथ मिलकर ई ई एस एल ने मध्य दिल्ली में भारत का पहला सार्वजनिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग प्लाजा जो है वह स्थापित किया है। यही आप देख सकते हो, यही है ई वी, ई वी।
ई मोबिलिटी को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीय विद्युत नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री union minister of power new and revenue renewable energy R K Singh ने इसका उद्घाटन किया। तो आर के सिंह ने नई दिल्ली में भारत के पहले सार्वजनिक ई इलेक्ट्रिक व्हीकल का प्लाजा का उद्घाटन किया। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री ने कहा कि भारत में ई मोबिलिटी को आसान बनाने के लिए e charging plaza E V charging plaza की शुरुआत एक नई पहल के तौर पर की गई। इस तरह के प्रयासों से देश में ई मोबिलिटी के लिए एक इकोसिस्टम बनाने में मदद मिलेगी। ऊर्जा दक्षता सेवा limited, energy efficiency service limited की तरफ से इसका जो है शुरुआत किया गया। भारत में इलेक्ट्रिक गाड़ियों का डिमांड पता लगाने और ऐसे वाहनों के लिए सार्वजनिक charging charging station, public charging station लगाने के लिए जो है ये कदम उठाया गया है। सात नंबर क्वेश्चन है, निम्न से किस राज्य सरकार ने हाल ही में नवीन रोजगार छतरी योजना की शुरुआत किया? तो दोस्तों इस योजना की शुरुआत जो है वो उत्तर प्रदेश यूपी सरकार के द्वारा इस योजना की शुरुआत जो है वह की गई है। उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में अनुसूचित जाति के गरीब लोगों के विकास और उन्हें रोजगार देने के उद्देश्य से नवीन रोजगार छतरी योजना की जो है शुरुआत की है। साथ ही इस दौरान लगभग सत्रह दशमलव चार दो करोड़ रुपए की धनराशि लाभार्थियों को ट्रांसफ़र की गई है। ठीक है दोस्तों, इस योजना के तहत साढ़े सत्रह करोड़ के करीब जो है कि धनराशि लाभार्थियों के खाते में उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से जो है वह स्थानांतरित यानी कि ट्रांसफ़र भी की गई है। अगला क्वेश्चन है हमारा आठ नंबर, तेईस जुलाई को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों तेईस जुलाई को पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया जाता है तेईस जुलाई को पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रसारण दिवस। तेईस जुलाई को पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया जाता है। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ सत्ताईस में इंडियन प्रसारण कंपनी ने मुंबई स्टेशन से रेडियो के प्रसारण की शुरुआत की थी, जिसे आज ऑल इंडिया रेडियो के नाम से भी जाना जाता है। तो तेईस जुलाई को पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया जाता है। सबसे पहले जो है राष्ट्रीय प्रसारण इंडियन प्रसारण कंपनी थी जो उन्नीस सौ सत्ताईस में मुंबई स्टेशन से रेडियो के प्रसारण की जो सबसे पहले शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में दोस्तों, जिसे आज जो है ऑल इंडिया रेडियो के नाम से जाना जाता है। नौ नंबर क्वेश्चन हमारा, वाडा ने भारत की नेशनल डोप टेस्टिंग लैब के सस्पेंशन को कितने महीनों के लिए बढ़ा दिया था? दोस्तों इसे वाडा ने छः महीने के लिए बढ़ा दिया है, छः महीने के लिए इसे बढ़ा दिया गया वाडा की तरफ से। वैश्विक संस्था वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी वाडा है, जो कि खिलाड़ियों को लेकर प्रतिबंधित दवाओं पर नजर रखती है, उसे हाल ही में भारत के नेशनल डोप टेस्टिंग लैब के सस्पेंशन को छः महीने के लिए बढ़ा दिया है। लेकिन भारत इस आदेश के खिलाफ इक्कीस दिन के अंदर स्विट्जरलैंड स्थित कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में कर सकता है।
गैस के बर्तन ना कभी ना गे छोटकी ना।
एक किलो चीनी के चाय पी गेली।
आर्बिट्रेशन में जो है इसका इक्कीस दिनों के अंदर स्विट्जरलैंड स्थित कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में कर सकता है। इसके खिलाफ अपील जो है भारत के पास इक्कीस दिनों के अंदर अधिकार है कि वह इसके खिलाफ अपील कर सके। तो स्विट्जरलैंड में है court of arbitration, court of जो आर्बिट्रेशन है वह स्विट्जरलैंड में है दोस्तों, ठीक है। कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन स्विट्जरलैंड में है। अब स्विट्जरलैंड की राजधानी क्या है, वो स्विट्जरलैंड की राजधानी क्या है आप लोग जानते हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का आखिरी क्वेश्चन है हमारा आज का, जापान ने किस देश के कारोबार में, किस देश में कारोबार करी संतावन चीनी जापानी कंपनियों को वापस बुलाने की घोषणा कर दी? तो चाइना में चल रही अपनी कंपनियों को वापस बुलाने की घोषणा जापान के द्वारा किया गया। भारत के बाद जापान ने चीन को झटका देते हुए चीन में कारोबार कर रही संतावन जापानी कंपनियों को वापस बुलाने की घोषणा की है। जापान की सरकार ने कहा कि प्रक्रिया में होने वाला सारा खर्च सरकार देगी, जी के पहले ही भारत में उनसठ चीनी ऐप को जो है प्रतिबंधित कर दिया गया। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।